हेलो स्टूडेंट्स, तो अभी हम लोग पीवाईक्यू करते हैं, ठीक है ना। इसमें अपना ना Ray ऑप्टिक्स 2 करेंगे, ठीक है। ये जो रे ऑप्टिक्स पार्ट 2 पहला तो हो चुका है, अभी प्रेजेंट अपना जो फोकस होगा ये आपका लेंस पर, प्रिज्म और ये आपका ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स, ये काफ़ी ये इंपॉर्टेंट है। मैग्नीफाइंग पावर वगैरह पर बेस्ड होता है, जो मतलब प्रैक्टिकली आपको फील करना होता है, ठीक है। स्कोरिंग टॉपिक होगा। जैसे ना ये एक तो अभी मैं आपका क्या बोलते हैं लेंस मेकर्स फार्मूला होता है ना, one by F is equal to N L N M minus one, one by R one minus one by R two. ये इस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है ना। इस पर एक क्वेश्चन, जैसे ना ये आपका 2023 का क्वेश्चन है, एक लेंस है, इसका रेडियाई ऑफ कर्वेचर 20 सेंटीमीटर दिया हुआ है, राइट। कितना दिया हुआ है, 20 सेंटीमीटर, और इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है 1.8 है। तो एक बार ना पावर इन द एयर और पावर, एक बार इसको अभी एयर में रखा हुआ है और बाद में कोई आपका ये लिक्विड है, लिक्विड का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो 1.5 है, ठीक है। तो पावर इन एयर और पा, पावर इन द लिक्विड, इसका रेशियो निकालना है, इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये तो डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड है, आप अलग अलग करके देख लो, ठीक है ना। तो जैसे अपना वन बाई एफ, चलो एयर में ले लो तो N L, N L by N M minus one, one by R one minus one by R two, right. तो वन बाई मतलब ये तो पावर इन द एयर हो गया, चलो तो ये N L, N L lens का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो दिया हुआ 1.8, तो 1.8 माइनस वन और वन और वन बाई ये ट्वेंटी, देखना ये तुम साइन कन्वेंशन, इधर तो प्लस ट्वेंटी होगा और इधर माइनस ट्वेंटी होगा, तो ये plus plus one by twenty plus one by twenty, ठीक है। चलो फिर पावर इन द लिक्विड ले लोगे तो ये वन पॉइंट एट, लिक्विड में कितना डिप किया था one point five, right, one point five, तो one point five minus one and one by twenty plus one by twenty, right. तो अब इसमें तुमने देख लो इसका कितना हो गया, पावर लिक्विड जो होगा वन पॉइंट एट माइनस वन पॉइंट, मतलब वन पॉइंट है तो वन पॉइंट टू हो जाएगा, कट करोगे तो वन एटी फिफ्टीन, तो one point two minus one, one twenty plus one twenty, right. तो इसको तुम ये वन नंबर और इसको टू नंबर, तो पावर एयर पावर लिक्विड, तो ये तुम्हारा कितना हो जाएगा वन पॉइंट एट माइनस वन तो जीरो पॉइंट एट एंड ये जीरो पॉइंट टू, तो ये आ गया तुम्हारा फोर, ठीक है। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, क्रॉस चेक कर लेता हूँ आपका। आ, इसका क्वेश्चन है इंटीजर टाइप है, यस फोर, ठीक है। तो ये हो गया आपको, ठीक है ना। अब इसमें और भी हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये आपको थोड़ा, हाँ जी चलिए ओके, और देखते हैं इसमें क्वेश्चन जरा, लेंस पर ही बेस्ट अभी देखते हैं। तो जैसे आपको ये ना अप्रैल टेन और टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का क्वेश्चन है। ये लेंस ही में जैसे ये एक ना आपका दो लेंस दिया हुआ है, ठीक है बच्चों, और ये एल वन है, ये एल टू है, और इसका जो डिस्टेंस जो दिया हुआ है this is the ten centimetre, right, ten centimetre. और यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट है, ये जो डिस्टेंस दिया हुआ है ये आपका सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है, इसका जो डिस्टेंस दिया हुआ है आपको सिक्स सेंटीमीटर, ओके सिक्स सेंटीमीटर। और क्वेश्चंस में क्या है आपको कि एफ जो दिया हुआ है ट्वेंटी फोर, इसका फोकल लेंथ ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, इसका फोकल लेंथ नाइन सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। और distance between object and image form by the system two lenses, distance निकालना है ऑब्जेक्ट और इमेज का, ठीक है। तो इसमें क्या करोगे, डिस्टेंस, डिस्टेंस बिटवीन, बोलो distance between object and image, तो करते हैं पहले फर्स्ट में लगाते हैं one by V minus one by U is equal to one by F. तो अपना one by V minus minus six और ये आपका वन बाई ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो one by V is equal to one by twenty four और माइनस माइनस प्लस तो वन बाई सिक्स, ठीक है। तो one by V is equal to LCM तो ट्वेंटी फोर हो गया, तो वन माइनस फोर, तो one by V is equal to minus four by twenty, minus three by twenty four, right. तो v is equal to हो गया आपका माइनस एट, ठीक है ना, v is equal to minus eight, ठीक है। तो ये पहला तो जो बन रहा है वो माइनस एट पर बन रहा है, है ना। इसको मैं थोड़ा सा ये करता हूँ, तो इसको देख लेते हैं एक बार कैसे इमेज बनेगा, मतलब इस तरह का कुछ बनेगा ना। ये तुम्हारा हो गया ऐसा, और ये हो गया ऑब्जेक्ट, ये है सिक्स सेंटीमीटर। तो कुछ इस तरीके से मतलब मान के चलो कि आपको फाइनली ये इस तरह से ये यहाँ पर I one बन रहा है, और ये जो डिस्टेंस है मतलब ये तुम्हारा यहाँ पर I one पहला इमेज, तो ये हो गया एट, ठीक है। अब ये जो पूरा जो डिस्टेंस दिया है ये कितना दिया हुआ है आपको, ये जो डिस्टेंस दिया हुआ है आ, वो है आपको टेन, ये टेन सेंटीमीटर। तो टोटल कितना हो गया, एटीन हो गया ना। तो अब लगाते हैं one by V minus one by U, और इसकी नाइन सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अपना इसमें एफ, तो one by V minus minus eighteen, ठीक है, and one by plus nine, तो उधर जाएगा one by V one by nine minus eighteen, तो एलसीएम तो एटीन हो गया, तो टू माइनस वन, तो v is equal to plus eighteen, ठीक है। तो अब ये जो होगा इसके लिए मतलब कहीं पर इस तरह से जा कर के यहाँ पर बनेगा, तो ये आ गया तुम्हारा एटीन, तो एटीन टेन और ट्वेंटी एट और ट्वेंटी एट और सिक्स थर्टी फोर, ये डिस्टेंस निकालना था, तो ये तुम्हारा थर्टी फोर सेंटीमीटर, ठीक है। ये आपका इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है। एक बार मैं इसका क्रॉस चेक करता हूँ आपको, आ, आ, इसका जो क्रॉस चेक होगा, आ, एक minute, yes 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 yes, total distance is equal to thirty four centimetre, it's okay, thirty four centimetre, right, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो मैं और दूसरा क्वेश्चन भी करता हूँ आपको, आ, देखता हूँ इसमें जैसे आपको आ, एक ये क्वेश्चन जैसा ये ना लेंस दिया हुआ है और ये मिरर दिया हुआ है, ठीक है, और इसमें फोकल लेंथ दिया हुआ है तुम्हारा, आ, इसमें टेन सेंटीमीटर, राइट, ये फोकल लेंथ टेन सेंटीमीटर दिया हुआ है और ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, और ये जो डिस्टेंस दिया हुआ है ट्वेंटी सेंटीमीटर, राइट। तो क्वेश्चंस में ये बोलता है the image produced by the plane mirror is five centimetre inside the mirror, मतलब कोई इमेज यहाँ पर बन रहा है, ये फाइव सेंटीमीटर है, ये डिस्टेंस शायद नहीं दिया, ये आपको निकालना है। Yes, the distance of the object from the lens. तो देखो इसमें अगर मान लो कैसा भेजते हो तो ये जाकर के कुछ इस तरीके से यहाँ पर से, तो ये इधर आएगा ना, rule I is equal to R, तो मतलब कुछ इस तरह से है ना, तो ये तुम्हारा फाइव हुआ, फाइव सेंटीमीटर, राइट, और ये, ये हो गया फाइव सेंटीमीटर, क्योंकि इमेज और मिरर में तो प्लेन मिरर में तो ये और ये डिस्टेंस बराबर होता है, तो ये तुम्हारा हो गया फिफ्टीन, तो वन बाई we भी हो गया इसके लिए, इसके कॉन्टेक्स्ट में देखोगे तो minus one by U one by F, तो one by fifteen plus fifteen हो जाएगा ये, और ये माइनस माइनस यू ले लेते हैं और ये आपका प्लस है ना, तो वन बाई टेन, तो one by fifteen, one by fifteen, ये आपका इधर लाएंगे तो माइनस या one by U, one by U छोड़ दो, तो one by ten minus one by fifteen, तो वन बाई यू एलसीएम कितना हो जाएगा तुम्हारा, ये थर्टी हो जाएगा, तो थ्री माइनस टू, तो यू तो थर्टी आ रहा है। तो एक बार आप इसका चेक कर लो, ये आपका क्रॉस चेक कर लो, ये इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है। आ, इसमें आपको आ, एक मिनट डियर स्टूडेंट्स, इसका आंसर दिया हुआ है Yes thirty centimetre, right, thirty centimetre, okay thirty centimetre, ठीक है। ये आपका ये जो क्वेश्चन है, ठीक है, ओके ऑल राइट। तो देख लो आप इसको, अच्छा क्वेश्चन है, मतलब combination of the lens and mirror हो गया, राइट। और भी करते हैं इसमें, प्रिज्म पर करते हैं, लेंस पर तो भी बता दिया मैंने, प्रिज्म पर करेंगे और ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट पर करूंगा, ठीक है ना। तो देखो इसमें ये आपको प्रिज्म में क्वेश्चन क्या दिया, अप्रैल ये आपका फिफ्टीन टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री, राइट। तो इसमें क्या है कि refractive index of the transparent liquid filled in an equilateral hollow prism, ये इक्विलेटरल, इक्विलेटरल, हॉलो प्रिज्म दिया हुआ है, राइट, ये हॉलो प्रिज्म दिया हुआ है और इसमें जो लिक्विड भरा हुआ है, ये लिक्विड भरा हुआ है, इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो दिया हुआ है रूट टू दिया हुआ है, ठीक है डियर स्टूडेंट्स, रूट टू दिया हुआ है, और ये एंगल होगा तुम्हारा सिक्सटी डिग्री, राइट, सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। तो इसमें angle of minimum deviation for the liquid will be delta minimum. तो ये तो मुझे लग रहा है डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, N is equal to sine A plus delta M by two divided by sine A by two, right. तो देखो इसमें तुम, अ, रूट टू दिया हुआ है ना तुम्हारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो root two is equal to, sine thirty plus delta M by two and sine, A तो सिक्सटी है ना, सॉरी ये ए आपका सिक्सटी है, इक्विलेटरल प्रिज्म है, तो ये थर्टी डिग्री, ठीक है। तो root two is equal to, sine, sixty plus, एक मिनट, uh, ये आपका इधर मैं लिखता हूँ, root two, root two is equal to sine, sixty plus delta M by two and divided by sine thirty, one by two, right, one by two. तो root two into one by two या one by two is equal to sine sixty degree plus delta M by sixty degree by two, ठीक है। तो ये तो रूट टू तो फोर्टी फाइव डिग्री होगा, मतलब, अ, forty five degree sine forty five degree, तो sixty degree, uh, plus delta M by two, तो इधर ninety degree, uh, sixty degree plus delta M, ठीक है। तो delta M is equal to thirty degree. तो ये एम सी क्यू है क्या, ये आपको, अ, इंटीजर टाइप का है, ठीक है। एक बार मैं इसको क्रॉस चेक करता हूँ आपको, ये क्वेश्चन नंबर इसका आंसर है यस थर्टी डिग्री, ठीक है। तो ये it's okay. अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे आपको इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन ये हो गया बच्चों, प्रिज्म का क्वेश्चन था। और भी देखते हैं, प्रिज्म पर ही बेस्ट क्वेश्चन देखता हूँ, ठीक है ना। आ, जैसे अपना ये दिया है ray of light through a prism, prism दिया हुआ है और इसका म्यू जो दिया हुआ है ना वो रूट थ्री दिया हुआ है, ठीक है। And suffers minimum deviation, it is found that angle of incidence is double the angle of refraction within the prism. बोल रहा है कि I is equal to two times R one दिया हुआ है ऐसा, ठीक है, I is equal to two times R one दिया हुआ है, then the angle of prism is A निकालना है, ए का, और ये I is equal to और डेल्टा, डेल्टा मिनिमम हुआ है, ठीक है ना। अगर I is equal to two R one है तो डेल्टा, डेल्टा मिनिमम हुआ है, तो ओके, तो आर डेल्टा जब डेल्टा मिनिमम होगा तो R one is equal to R two is equal to A by two होगा, तो I is equal to two into R one A by two, तो I is equal to A हो जाएगा, ठीक है। और ऐसा आपको इसमें अगर हम लगाते हैं, ये स्नेल्स लॉ लगाते हैं तो ये तो आई है ना और इधर आर वन, तो म्यू, तो one into sine I is equal to mu into sine R one, तो इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। वन इंटू साइन आई का वैल्यू कितना आ गया है, आई का वैल्यू ए आ गया है ना, तो A and root three sine R one, R one हो गया ए बाई टू, तो ये साइन तोड़ दो इसको, two sine A by two and cos A by two, ठीक है, और root three sine A by two, ठीक है, तो ये तो गया आपका, तो cos A by two is equal to root three by two, तो ये तो कॉस कितना थर्टी डिग्री है ना, तो A by two is equal to thirty degree, तो ए इज इक्वल टू आ गया तुम्हारा सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो ए का जो वैल्यू आ रहा है आपका आ रहा है सिक्सटी डिग्री, तो इसका एक बार मैं आंसर चेक करूँगा, अ, ये जो आपका क्वेश्चन है क्रॉस चेक करता हूँ मैं इसका, अ, yes, A is equal to sixty degree, this is the angle of the prism, right, okay. अभी हम लोग ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट पर ये बेस्ट क्वेश्चन करेंगे, इसमें ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स का कुछ क्वेश्चन मैं देखता हूँ, ठीक है ना। तो हम्म, ये ओके क्वेश्चंस में क्या है, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट का बेस्ट क्वेश्चन है। आपको क्या दिया हुआ है, आ, इसमें दिया हुआ है कि in normal adjustment for refracting telescope, अच्छा आर आई, R T refracting telescope के लिए दिया है, नॉर्मल एडजस्टमेंट एन ए, मतलब आपका मैग्नीफाइंग पावर, मतलब इमेज कहाँ पर बन रहा है, इन्फिनिटी पर बन रहा है डियर स्टूडेंट्स। तो इसमें distance between objective and eyepiece thirty दिया हुआ है, मतलब आपको ऑब्जेक्टिव एंड आईपीस मतलब F O plus F E का वैल्यू दिया हुआ है थर्टी, ठीक है। और दिया the focal length of the objective when angular magnification is the two, okay we are interested for F O और मैग्नीफाइंग पावर इन्फिनिटी का जो वैल्यू दिया है टू दिया हुआ है। तो you know ये तो फॉर्मूला तुमको पता है, F O by F E होता है, एफ ओ बड़ा होता है, ठीक है, और मैग्नीफाइंग पावर का कोई भी यूनिट नहीं होता है, डिस्टेंस बाय डिस्टेंस, ठीक है। तो ये टू दिया हुआ है, तो F O is equal to two F E या ये F E is equal to F O by two, तो F O plus F O by two is equal to thirty, तो three F O by two is equal to thirty हुआ, तो ये तुम्हारा टेन, तो F O is equal to twenty centimetre, right. तो ये तो ऐसा क्वेश्चंस बहुत बार बार देखे होंगे, ठीक है ना। बस आपको इसमें सब ध्यान देना है, जैसे कि मैग्नीफाइंग पावर जो होता है ना वो यूनिटलेस होता है, उसका यूनिट मतलब ऐसे जूम एक्स टाइम्स बोल सकते हैं, ऐसा कोई इसका डायमेंशन नहीं होता है, ठीक है ना। जैसे अपना सिंपल माइक्रोस्कोप में देखना, जो मैग्नीफाइंग पावर तुम डी पर लोगे ना, तो D F, D F upon या one plus one plus D by F होता है, ठीक है। तो देखो ये, या इसके लिए यू का मिनिमम वैल्यू कितना होता है, कहाँ पर रखोगे कि इतना मिलेगा तुमको, तो ये D F one plus D plus F होता है। तो देखो distance into distance by distance, तो ओवरऑल ये एक तरह का क्या है, ये एक तरह का डिस्टेंस है। तो ये सब तुम्हारा एनालिटिक डायमेंशनल एनालिसिस भी ये इसमें काम करता है फॉर्मूला को दिमाग में रखने के लिए, राइट। तो ये चीज़ें हैं डियर स्टूडेंट्स। और भी मैं एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स पर प्रॉब्लम कर रहा हूँ मैं आपको। ये जो दिया हुआ है आपका, इसका तो अपना कितना आ गया था थर्टी, ये एम और ट्वेंटी, ठीक है। तो ये जो होगा आपको F O is equal to twenty centimetre. एक ये आपका क्वेश्चन क्या दिया है, ये जुलाई टू थाउजेंड और ट्वेंटी वन, राइट। तो इसमें है आपको कि an object is viewed from a near point distance, मतलब मैग्नीफाइंग पावर जो है वो आपको डी पर सेट किया जा रहा है। दिया है an object viewed from a near point distance of the 25 centimetre using a microscope lens, magnification six मिल रहा है इसमें, इसमें मैग्निफिकेशन, लेकिन ये थोड़ा अनरिजॉल्व्ड है, ठीक है ना, अनरिजॉल्व्ड है। तो फिर क्या कर रहा है कि जो आपका एक्सपेरिमेंटर है वो इसमें आईपीस यूज कर रहा है, मतलब ये एक सिंपल माइक्रोस्कोप यूज करके उसने सिक्स लाया था, बट वो साफ साफ नहीं दिख रहा है। तो बोल रहा है कि उसमें जो आ, ये आपका आईपीस यूज कर रहा है, ठीक है ना, तो आईपीस जो यूज कर रहा है उनके बीच का डिस्टेंस सिक्स मीटर रखा जा रहा है, ठीक है ना। और ये आपको आ, जी, मतलब zero sorry zero point six metre, zero point six metre मतलब सिक्सटी सेंटीमीटर, राइट। और इसमें मैग्नीफिकेशंस जो हो रहा है डबल मिल रहा है, मैग्नीफाइंग पावर जो है आपका डबल मिल रहा है, अब ट्वेल्व हो जा रहा है, राइट। तो ये जो आईपीस की जो फोकल लेंथ है, मतलब ये एफ ही निकालनी है अपन को। तो देखो इसमें तुम्हारा तो मैग्नीफाइंग पावर जो डी में मिल रहा है सिक्स, तो वहाँ से तुम्हारा क्या होगा, ये नहीं सॉरी ये डी नहीं डियर स्टूडेंट्स, ये नॉर्मल एडजस्टमेंट दिया हुआ था, सॉरी यार नॉर्मल एडजस्टमेंट तो एफ में मिल रहा है, तो D by F is equal to six, ठीक है। तो ये ट्वेंटी फाइव बाई कितना एफ, ठीक है, इज इक्वल टू आपका सिक्स हो रहा है, ठीक है। तो इसमें हमें एक मिनट यार क्वेश्चन को मैं ठीक करता हूँ, object viewed from the near point distance, sorry यार मैं गलत बार दोबारा ये एक्चुअली ठीक मैंने बोला था, वो डी पर ही है, डी है, और वन मिनट, तो ये तुम्हारा मैग्नीफाइंग पावर डी के केस में, तो बोलो डी के केस में कितना होता है, one plus D by F is equal to six, तो D by F is equal to five, तो twenty five by F is equal to five, तो ये तुम्हारा एफ का वैल्यू कितना आ गया, ये जो तुम्हारा हो गया फाइव सेंटीमीटर, ठीक है, मतलब ये एफ ओ जो हो गया ना फाइव हो गया, राइट। तो अब ये तुमको जब ये इस केस में लोगे, आपको क्या बोलते हैं, अरे ये इस केस में, नया केस में जब ये इसको यूज कर रहे हो तो लेंथ दिया हुआ है तुम्हारा जीरो पॉइंट सिक्स, तो ये मैग्नीफाइंग पावर तुम्हारा आ रहा है इस केस में ट्वेल्व, तो ये जो है ना आपका ये L D F O F E, ध्यान देना डायमेंशन वाइज में, ये distance into distance, distance square, ये भी डिस्टेंस आपका, ठीक है। तो ये जो है ट्वेल्व है, तो ये सिक्सटी इंटू ट्वेंटी फाइव और F O five into F E is equal to twelve, तो ये तो तुम्हारा फाइव और फाइव फाइव आपका गया, तो F E is equal to twenty five, right. तो ये अपना एक बार मैं इसका क्रॉस चेक कर ले रहा हूँ आपको, ये question number yes F E is equal to twenty five centimetre, तो it's okay ना, thank you.